दोस्तों नमस्कार स्वागत है देश की पुकार शैनल में दोस्तों मैं बौधिष्ट विचार धारा से हूँ और भगवान बुद्ध का अन्याई हूँ और भगवान बुद्ध के विचारों से ही मुझे प्रणा मिली है कि लाखों लोग किसी बात को सही ठारा रहे हो या कोई बात कह रहे हो लेकिन भगवान बुद्ध ने कहा है किसी बात को तम मानी जाए तो जब आपकी दिमागी कसोटी पर परिछण करने के बाद आपको लगे कि वो बात सही है तम मानी जाए ऐसा नहीं कि वो पुस्तकों में आएसी पुस्तक में लिखी है जो पुस्तक बहुत सम्मानिक है और बहुतो द्वारा वो बात मानी गई है इसलिए वो बात सही है इस पर कोई सवाल नहीं उड़ना चाहिए पगवान बुद्ध ने कहा है उसमें सवाल जरू ठाई है और उसका परिछड करिए उसके बाद उस बात को माने उसकार को करें इसी कड़ी में दोस्तों मैं एक बात कहना चाहता हूँ जो ये महामारी देश में फैला हुआ है ये भैंकर सवाल खड़े कर रही है आज क्यों कर रही है इसके लिए दोस्तों आपको पूरा वीडियो देखना पड़ेगा मैं कुछ साच के साथ बात रखूँगा और आपको समझ में आएगा मैं दावे के साथ तो नहीं कह सकता हूँ क्योंकि सच्चाई अगर मैं दावे के साथ प्रस्त करूँगा तो ये सही नहीं होगा आज के समय में मैं अपनी बात रखूंगा अगर आपको मेरी बात आपको अच्छी लगती है समझ में आती है विबेग करने पर समझ में अगर आ रही है कि हाँ ये बात सही होगी तब इस वीडियो को शेयर करना अन्न था इस वीडियो को शेयर मत करना दोस्तों लाइक मत करना तो मैं कहना चाहूंगा दोस्तों कि आज इस महाँ भेंकर बिमारी में लोग 2020 के अपेच्छा 2021 में जो मौते बढ़ी हैं मैं अपनी बात रखना चाहूंगा कि इस समय एक बात को नोटिस करिये कि इस बात की और ध्यान अपना आकरसित करिये कि पिछली साल के अपेच्छा इस साल जो मौसम बदल रहा है मौसम परवर्तन हो रहा है नोटिस कीजिए इस बात को कि किस प्रकास से गलोबल वार्मिंग बढ़ रहा है मौसम में उतार चढ़ा हो रहा है ठंडी पढ़ रहा है गर्मी पढ़ रहा है इस अप्रेल के महिने में एक ये भी कारण हो सकता है कि इसी कारण से बिमारियां तेई से बढ़ रहे हो और जो टीबी के मरीज है या अन्परकार के मरीज है उन लोगों को इस जो तापमान के घड़ते बढ़ते क्रम को बरदास नहीं कर पाती है और जिनका सरीर इस तापमान के कम और जदा होने के सिलसिले को बरदास नहीं कर पाती हैं, साय नहीं पाती हैं वो मौत को प्राप्त हो रहे हैं ये कहां तक सही है इस बात को हमने अपने बिचार से आपकी बताने की कोशिश की आप इसको अपने दिमाग से मनन करिए कि अपकी बार जो मौसम चेंजिंग हो रहा है किया ये बात सही हो सकती है इसी लिए ये बिमारियां बढ़ी हैं ये मेरे प्रसनल बिचार है और महामारिय का जो ग्राप बढ़ा है इसमें करोना बता जा रहा है कोई भी किसी भी तरीके से मरता है मृतुदर जो बढ़ी है किसी भी तरीके से मरता है तो उसे करोना नाम दे दिया जा रहा है और इस महामारिय के करोना का संक्रमर कोई साधिस तो नहीं है जो देश में रूमर फैला करके मरने वालों की संख्या की गिंती करके और भय बना करके कोई साधिस तो नहीं किया जा रहा है मैं ये बात क्यों कह रहा हूँ इस बात को इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मेरे पास कुछ वीडियो है जिसमें दिखाया गया है कि बड़े बड़े नेता लोग जो टीका लग रहे हैं इंजक्शन लग रहे हैं वो लगाने का जो दिखा रहे हैं आप उस वीडियो को देखिए आगे आपको हम दिखाएंगे ध्यान से देखना कि वीडियो में किस प्रकार से डाक्टर इंजक्शन लगा रहे हैं या फूटों खिजवा रहे हैं कि वह लाटक कर रहे हैं ये बात आपको समझ में आएगी देख लीजिए ये वीडियो आपके सामने है भाटके सामने में sleए लीजों अी फ्लीão नापके लीज़गागाओ ये चर किस आपके सामने हैं उर औने हैं आपने देखा किस प्रकार से एक नौटंकी की जा रही है इससे क्या लगता है इससे यहीं लगता है कि केवल केवल सिर्फ एक साधिस के तहल लोगों को गुम्रा क्या जा रहा है इनको पता है कि रोन आमक कोई बिमारी नहीं है टीका कोई कुछ नहीं है टीका से कुछ होने व अमिसा, मोदी जी और अन्यता बाजपा के निता, आक्सर मैं यही कहूंगा बाजपा के निता आज हो क्या रहा है ऐसी स्थिति पैदा हो गई है कि अस्पतालों में बेड नहीं, आक्सिजन नहीं कोई ब्यवस्ता नहीं, इन्होंने अपने सासनकाल में कुछ भी नहीं किया जो कुछ भी है, बजपा के सासनकाल की है और सपा के सासनकाल की है आज इन्होंने किया क्या है, कुछ नहीं किया केवल देश को गुमरा किया है इन्होंने हिंदों मुसलिम के नाम पर बाटा है धर्म के राजनीत की है धर्म के नाम पर लोगों को गुमरा किया है और लोगों ने धर्म के हिल के ले हित में चुना है इसलिए तुम यही कर रहे हो तो दोस्तों एक वीडियो हम ये दिखाने वाले हैं साज के साथ कि मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि ये सादिस है और सडेंद्र हो सकता है दावा तो नहीं कर रहा हूँ लेकिन हो सकता है इन वीडियों के माधन सवाल उड़ रहे हैं उस सवालुक के जरीये मैं यह बतानी कोश्ची कर रहा हूं करें, ऐसा तो नहीं है, क्योंकि अमिस्टा का एक वीडियो है, अमिस्टा वहाँ पे जाते हैं, और मास्क का प्रियोग नहीं करते हैं, इसलिए संकाउत्पन होती है, एक करोना मरीज से मिलने जाते हैं, लेकिन मास नहीं लगाते हैं, बहुत सारी वीडियो आपने देखा होगा, सोशल मेडिया पे चल रहा हैं, लेकिन आमिस्टा करोना से नहीं ड़ते हैं, कहा डरेंगे, सवाल एक उड़ता है, इसलिए कहा डरेंगे ही लोग, तो दोस्तो ऐसा ही वीडियो है, जो हाथ लगा है, उसे दे किए कि आपने देखा इस वीडियो में कि अमिस्या मास्क का प्रयोग नहीं कर रहे हैं मास्क नहीं लगाए हुए हैं और करोना मरीज से मिलने जा रहे हैं उनके साथ में बहुत सारी लोग है वो मास्क को लगाए हुए हैं लेकिन अमिस्या मास्क नहीं लगाए हैं और करोना मरीज से मिल रहे हैं इस प्रकार के बहुत सारे वीडियो सोसल साइट पर वाइरल हो रहे हैं लेकिन लोग इस बात को समझ नहीं पा रहे हैं कि ये साधिस है कि वास्तों में बीमारी है लेकिन जो दिख रहा है उसके अनसार यहीं लग रहा है कि ये साधिस है आप कैकिया विचार है कमेंट के माधन से बताएं दोस्तों और इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि 22 विचारधारा के लोग ये सोचते हैं और भगवान बुद्ध ने भी कहा है किसी बात को तम माने जाए जब वो बात परिछड करने पर वाइगालिक तरकर देने पर